क्लास 12 प्रसायन विक्यां के दूसरा चेप्टर विलेयन की चर्चा करती है विलेयन विलेयन सबसे पहले हम लोग जनते हैं कि विलेयन किसे कह रहता है दो या दो से अधी सुध पदात के सामांगी मिस्तर को विलेयन कहते हैं दो या दो से अधी सुध पदात के सामांगी मिस्तर को विलेयन कहते हैं जैसे अगर बात की जाए यहां लोग पानी से भरा एक टब लेते हैं बरतन भी कर कुछ भी कह लिए पानी से भरा वर्तन लेते हैं और इस वर्तन भी क्योंकि इसकी पानी मने द्रॉप और इसमें चीनी डाते हैं चीनी की मात्रा डालकर पानी तो चीनी टेकर चीनी टेकर पानी में घुलकर अध्रिश्ची हो जाते हुए दिखाई नहीं पड़ते हैं यह कहते हैं चीनी की कर पानी में बिलीन हो गए घुल गए जिसे हम लोग बिलेयन कहते हैं कि विलेयन के सभी भागों का बुल समान होता है जैसे चीनी पानी में पूरी तरीके सी घुलते हैं तो अग्यों से या इस मिस्टरण से अगर लोग यहां के यहां से कोल भाग लेते हैं और यहां से भी कोल भाग लेते हैं है तो इनके वूढापस में समान होते हैं किया दो सब्सक्राइह करें करें लτο सब्सक्राइब लिए हिसमेंत जान प्लस विले सुलिव से मिलकर विलेयन बना होता है। विलायक और विले से मिलकर विलेयन बना होता है। जैसे चीनी और पानी की घुल मिलकर विलेयन में होता है। जिसकी मात्रा अधिक होती है। उसे विलायक और जिसकी मात्रा कम होती है उसे विले कहती हैं जैसे H2O विलायक प्लस चीनी विले होगी और पानी विलायक होगा जिस विले में जिसकी मात्रा अधिक होती है उसे विलायक और जिसकी मात्रा कम होती है उसे विले कहा जाता है